आज का आजाद सिपाही अख़बार आपने पढ़ा क्या बढ़ते रहिए अपना लोग प्रियद्दानिक अख़बार आजाद सिपाही नमस्कार आजाद सिपाही के खबर विसेश में आपका स्वागत है मैं हूँ राहुल सेंग मोधी सरकार के दूसरी कारिकाल का पहला बजट संसद में पेश कर दिया गया है इसमें गरीबों पर तौफ़े की बारिश की गई है जबकि अमीरों पर बोज बढ़ा दिया गया है मध्यम वर्ग को भी कुछ राहत दी गई है देश की पहली पुर्ण कालिक महिला वित्यमंत्री निर्मला सिता रमन ने लोगसभा में मखमल के लाल कपड़ी की पूपली खोल कर जैसे जैसे बजट भाशन आगे बढ़ाया देश का शेयर बाजार गिरता समहलता रहा करीब साबा दो घंटे के बजट भाशन के दौरान निर्मला सिता रमन ने कई बार अपने शाराना अंदास का परिचे दिया तो नारीतू नारायनी का मंत्र भी दोहराया बजट से उम्मीद लगाए मध्यम वर्ग को थोड़ी राहत जरूर दी गई है लेकिन पेट्रोल, डीजल और सोना चांदी की कीमतों में बढ़ोत्री से या वर्ग निराश भी है महिला वित्त मंत्री ने महिलाओं को भी तोहफा दिया है जबकि रेल यात्रियों पर बोज नहीं डाला गया है निर्मला सिता रमन द्वारा पेश बजट का हाम भारत्य जर्मानस पर क्या असर होगा और इससे निव इंडिया के प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी के विजन को कितना बल मिलेगा इसका आकलन करती आजाफ सिपाही टीम की खास रिपोर्ट देश की पहली पुर्ण कालीक महिला वित्मंत्री निर्मला सिता रमन शुकुरवार को जब संसद भवन पहुची तो उनके हाथ में वह लाल ब्रीफ केस नहीं था जो बजट के दिन वित्मंत्री लेकर आते थे ब्रीफ केस की जगह मकमल के लाल रंग के कपड़ी का पैकेट वित्मंत्री के हाथ में था जिसे उन्होंने मीडिया को दिखाया सदन की कारवाहि शुरू होने के साथ ही उन्होंने पोटली खोली और देश के जमा खर्च का खाता बही बेश करने का सिल्सुला शुरू किया इससे पहले उन्होंने ही कहा था कि यह बजट नहीं खाता बही है वित्यमंत्री का भाषण जैसे जैसे आगे बढ़ता गया आतिक गतिवीधियों का बेहद समवेदर शील सूचकांख यानि शियर बाजार गिरता उठता रहा देश भर के लोग न्यू इंडिया के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के विजन को जमीन पर उतरने की उमीद लगा कर बैठे थे वित्यमंत्री ने उन्हें निराश नहीं किया उन्होंने अपने भाशन के शुरुआत में ही कहा था कि मोदी सरकार गाउं गरीब किसान और महिला युवा पर अधिक फोकस दे रही है इसलिए अपने सवादो गंटे के भाशन के दोरान उन्होंने गरीबों पर तोहफे की बारिश कर दी जबकि अमीर की जे पर शिकल जा थोड़ा और कस दिया बजट में मध्यमवर के लिए टैक्स लैब में कोई बदलाव नहीं किया गया है हाला कि उसके घर खरिदने के सपने को सरकार पूरा करेगी घर खरिदने के लिए कर्स पर मिलने वाली छूट को दो लाक से बढ़ा कर साड़े तीन लाक कर दिया गया है पेट्रोल डीजर के तामों में इजाफा होगा क्योंकि अब इस बार एक एक रुपया का सेस लगेगा इसी तरह सोने पर लगे शुलक को 10 फिसदी से बढ़ा कर 12.5 फिसदी कर दिया गया है तमबाकू पर अतरिक्त शुलक लगाया गया है बजट में जाद कमाई करने वालों को जटका दिया गया है दो करोड तक के टैक्स लैब में बदलाओ नहीं किया है लेकिन सलाना 2 से 5 करोड रुपे कमाने वालों को 3 फिसदी अतरिक्त टैक्स देना पड़ेगा वहीं 5 करोड से जाद की कमाई वालों पर 7 प्रतिर्शत अतरिक्त टैक्स लगाया गया है यदि कोई सक्ष बैंक से 1 साल में 1 करोड से जाद की राशी निकालता है तो उसे 2 फिसदी का TDS देना होगा मतलब 1 करोड से जाद की राशी निकालने पर आपके खाते से 2 लाख टैक्स के तौर पर कट जाएंगे वित्यमंत्री ने हाईकर रिटर्ण को लेकर बड़ा एलान किया है उन्होंने कहा कि रिटर्ण भरने के लिए अपैन कार्ट जरूरी नहीं है करदाता आधार कार्ट के जरिये भी टैक्स का भुकतान कर सकते हैं वित्यमंत्री ने कहा कि भारती अर्थ व्यवस्था इस वर्ष तीन खरब डॉलर की हो रही है क्रेश शक्ती की समानता के रूप में यह विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थ व्यवस्था है सरकार की अगली पांच वर्षों में बुनियादी धाचे में एक्षा एक सो लाख करोड रुपे निवेश करना दस हजार करोड रुपे के खट से विद्यत वाहनों को टेजी से अपनाना अफ्रीका में 18 नए भारतिय दुताबास मिशन खोलना वेश्वेस्तरिय परेटन स्थलों में 17 महतपूर परेटन स्थलों का विकास तथा 1, 2, 5, 10 और 20 रुपे के सिकों की नई श्रिंखला जारी करना संसद में पेश केंद्रिय बजट 2019-20 की कुछ प्रमुख बाते रही इस बजट की सबसे खास बात लिया है कि वित्मंत्री ने समाच के सभी वर्गों को चुआ सबा दो घंटे तक चले भाषण के दोरान एक बार भी ऐसा नहीं लगा कि वित्मंत्री के रूप में उन्हें अभी महज एक महिने से कुछ अधिक ही हुए है उन्होंने साबित किया कि वो अपने पुर्व वर्थियों से किसी भी मायने में कम नहीं है और परंपराओं को तोरने से भी नहीं हिचकती है एक रुपए से बीस रुपए तक के सिक्तों के नई सीरीज जारी करनी की बात हो या नारी तू नारायनी के सहारे महिलाओं के लिए रियातों और सुविधाओं का प्रस्ताव हो वित्यमंत्री कहीं भी नहीं अटकी उनके भाशण के दारान कम से कम 18 बार मेजे थपथपाएं गई जो इस बात का प्रमाण है कि या वाकई न्यू इंडिया का बजट है खुद प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने इतने शांदार बजट के लिए वित्यमंत्री को बढ़ाई दी है और कहा है या बजट नए भारत का निर्माण का मार्ग प्रशस्त करेगा राजनितिक रूप से ही नहीं आर्थिक दिर्श्टिकों से भी निर्मला सिता रमण के बजट को सहराना ही मिल रही है बैंकों के NPA में कमी और कॉर्परेट घरानों पर बोज बढ़ाने के उनके फैसले को आर्थिक विशशग्य सहसिक कदम बता रहे हैं इतना ही नहीं मीडिया और खुदरा वैपार में शत प्रतिर्शत विदेश्य निवेश की अनुमती देने और रेलवे के सिमित निजिकरण की गोशना की भी तारीफ हो रही है विशशग्यों का कहना है कि गाउं के विकास के लिए सरकार दुआरा की जाने वाली कोशिशों को सफल बनाने के लिए जो रकम चाहिए वह इन्हीं उपायों से आ सकती है वित मंतरी ने कहा है कि भारत को एक लाख करोड के निवेश की जरूरत है इस जरूरत को केवल टैक्स बढ़ा कर पूरा नहीं किया जा सकता है इसलिए यह साफ है कि निर्मना सिता रमण और उनकी टीम ने बजट तयार करते समय अर्थ व्यवस्था के हरे एक पहलू को ध्यान में रखा और मोधिस सरकार के विजन के अनुरूप इसमें अपना इंपुट दिया चुकि लोगसबा चुनाओ अभी खत्म हुए है और अगले चार-पाश महीने तक कोई चुनाओ समभावित नहीं है निर्मना सिता रमण को इस शांदार बजट के लिए दस में से नौ अंग तो आसानी से दिये जा सकते हैं आज के बजट स्पेशल में बस इतना ही देश विदेश के तमाम बड़ी खबरों के लिए आप पढ़ते रहिए अपना लोगप्रिया द्यानिक अख़बार आजाब सिपाही और हाँ आप हमारे इस योट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले जुड़े रहिए आजाब सिपाही के साथ धन्यवाद